आइए देखिए, सुनिए और समझिए Adhyatma विज्ञान, नई दृष्टि, नई खोज। अध्यात्म विज्ञानी अहमदाबाद के स्वामी श्री कमलेशानंद जी के साथ।
इस कार्यक्रम के प्रायोजक हैं।
भाई और बहनों, दर्शकगण, श्रोतागण, मातृशक्ति को नमन। स्टूडियो में आप सभी का हार्दिक स्वागत है, अभिनंदन है, सत्कार है। आज हमारे बीच परम ज्ञानी, परम ध्यानी, परम तपस्या करने वाले, अनुभवी, अनुभव वाणी बताने वाले स्वामी कमलेशानंद जी का आप सभी की तरफ से बहुत बहुत धन्यवाद, कृतज्ञता और सत्कार, अभिनंदन करता हूँ।
सच्चिदानंद।
स्वामी जी, हम इतनी सुंदर जो है सत्संग करने जा रहे हैं तो थोड़ी गीता की भी बात कर लें, क्योंकि गीता जो है एक ऐसा शास्त्र है जिसको पूरी विश्व ने माना है। और बड़ी अद्भुत बात देखिए कि जब कभी भी कोर्ट, हमारी न्यायपालिका जो न्याय करती है, जो सच पे आधारित होती है, वो गीता पर हाथ रख करके और जज कहता है कि बोलिए कि जो कुछ कहूँगा सच सच कहूँगा, सच के अतिरिक्त कुछ भी नहीं कहूँगा। इतनी पवित्र गीता है। उस पवित्र गीता के अंदर भगवान श्री कृष्ण ने अर्जुन को, जो कि बिल्कुल नर्वस हो गया था, सामने चित्र देखा कि मेरे भीष्म पितामह, मेरे गुरु द्रोणाचार्य, मेरे भाई, मेरे दुर्योधन, सभी मित्र वगैरह और भाई बंधु बांधव है, इनके साथ मैं कैसे युद्ध करूंगा, निराश हो गया। तब भगवान कृष्ण ने निष्काम कर्म का दिया और एक अध्यात्म विज्ञान भी दिया। वो मैं आपसे पूछना चाहूंगा कि उसको कहा कि तुम तो कर्मयोगी हो, तुम तो निष्काम कर्म करो, फल की इच्छा मत करो, क्योंकि तुम्हारे पे थोपा गया है। और उसको सेंटिमेंट बनाने के लिए कि तुम युद्ध नहीं कर रहे हो, युद्ध तो कुदरत करवा रही है, यानी तुम अलग हो, कुदरत अलग है। ये सारी बातें उन्होंने, भगवान ने बताई। हम अध्यात्म विज्ञान के रेफरेंस के अंदर ये आपसे जानना चाहते हैं कि इतनी बड़ी हिंसा करने के बाद भी अर्जुन उसी भव में मोक्ष गया, वो क्या रास्ता, कृपया अध्यात्म विज्ञान के हिसाब से बताइए।
जी जी, धन्यवाद। जय सच्चिदानंद। सबसे बड़ी बात यह है कि भगवान श्री कृष्ण ने गीता के गीता में जब अर्जुन महाभारत के युद्ध के अंदर बीचों बीच रथ में बैठा था, कृष्ण भगवान वो रथ को बीचों बीच युद्ध के मैदान में लाए। अभी कृष्ण भगवान का रोल तो खत्म हो गया और अर्जुन का रोल युद्ध करना शुरू होगा। मगर जब अर्जुन को युद्ध के मैदान में कृष्ण भगवान ने रथ के माध्यम से लाया गया, तब अर्जुन ने चारों ओर मुआयना किया और मुआयना करने के बाद देखा कि मेरे सामने मेरे बड़े भाई, छोटे भाई है, मेरे पितामह है, मेरे सगे वाले हैं, मेरे गुरुजन हैं, मेरे मित्र है, जिसको मैं मेरा मानता हूं, ये सब मेरे सामने है। और मैं अर्जुन क्या इस लोगों को मार के ये जमीन का टुकड़ा मैं वापस ले लूं, विजय प्राप्त करूं? नहीं नहीं, ये मेरे से संभव नहीं होगा। और इसीलिए उन्होंने अपना हथियार रख दिए। तभी कृष्ण भगवान ने अर्जुन को देखा कि अर्जुन को मोह हुआ है। तो अर्जुन को जो मोह हुआ था अपने परिवार का, अपने गुरुजन का, अपने मित्रों का, अपने रिलेटिव्स का, ये जो मोह हुआ था वो मोह अर्जुन की दृष्टि में था। कृष्ण भगवान की दृष्टि में अर्जुन को मोह अलग प्रकार का था। कृष्ण भगवान की दृष्टि में अर्जुन को मोह था कि मैं अर्जुन हूं और मैं ही ये सबको युद्ध करके मारने वाला हूं। बस ये अज्ञान अर्जुन के अंदर था, इसीलिए मोह हो गया, हथियार रख दिया। कृष्ण भगवान ने महाभारत के अंदर अर्जुन को शिक्षा देते, ज्ञान देते, ये समझाने की कोशिश किया कि हे अर्जुन, तुम अर्जुन नहीं हो। मन वचन काया वाला अर्जुन जो है वो तो कुदरती रचना है, और तुम अर्जुन को चलाने वाले भी नहीं है, वो चलाने वाला भी कुदरती रचना है। तो अर्जुन को बनाने वाला भी कुदरत और अर्जुन को चलाने वाला भी कुदरत, और तुम तो अर्जुन से मुक्त ऐसा शुद्धात्मा हो, तो फिर तुम टेंशन क्यों लेते हो? तुम खुद क्यों अर्जुन मर जाते हो? अर्जुन अर्जुन है, मगर तुम अर्जुन नहीं हो। ऐसे भेद विज्ञान कृष्ण भगवान ने दिव्य चक्षु के रूप में दिया। ये दिव्य चक्षु का मतलब होता है मैं मन वचन काया से मुक्त ऐसा शुद्धात्मा हूं, और मन वचन काया जो अर्जुन के नाम से है वो उसका रचयिता कुदरत है और इसको चलाने वाला भी कुदरत है।
और इसका अंत लाने वाला भी कुदरत है। तो कृष्ण भगवान ने अर्जुन को दोनों की अवस्था को साफ बता दिया कि जो कुछ भी कृष्ण अपने अर्जुन अपने मन से, वचन से, काया से करेगा, इसके लिए आप हंड्रेड परसेंट रिस्पॉन्सिबल नहीं हो और आपको कर्मबंध नहीं होगा। क्योंकि जब आप अर्जुन से मुक्त रह के शुद्धात्मा पद्मा रहते हैं तो मन वचन काया की जिम्मेदारी आपकी नहीं है। इस प्रकार से महाभारत के अंदर कृष्ण भगवान अर्जुन को ये बताना चाहते हैं, शिक्षा देना चाहते हैं कि तुम भी अलग हो, अर्जुन भी अलग है और तुम्हारा दोनों का कंट्रोलर भी अलग है। अर्जुन का कंट्रोलर कुदरत है और आत्मा का कंट्रोलर कोई है ही नहीं, वो स्वयंभू है। तो दोनों को जोड़ने की कोशिश मत करो, दोनों को सिर्फ अलग रखो और दोनों का कार्य भी क्या है, अलग है। एक का कार्य है मन वचन काया के कर्मों के भुगतान करना और दूसरा का कार्य है स्व पर प्रकाशक। तो जब दोनों अपने स्वभाव में रहेंगे तो कोई कर्म बनेगा भी नहीं और जिम्मेदारी भी नहीं लगेगी। तो आइए हम यही विज्ञान को और गौर से और डीपली और शार्पली समझने की कोशिश करें और हमारी दृष्टि को और विशाल बनाएं, परिपक्व बनाएं, ताकि हम भी यही विज्ञान से, यही आध्यात्म विज्ञान से मुक्ति के मार्ग में आगे बढ़ें। यही मेरी शुभकामना है।
स्वामी जी बहुत बहुत धन्यवाद। आपने बड़ा सार पूर्वक बताया कि भगवान कृष्ण ने बड़ी शॉर्ट के अंदर उसके मोह को भंग किया कि जो ये सोचने लगा कि मैं तो करता हूं, करता भाव आ गया, लड़ने वाला मैं हूं। तब कृष्ण भगवान ने अध्यात्म विज्ञान की भाषा में समझाया कि तुम तो अलग हो, तुम तो मन वचन काया से जुड़े हो, कुदरत हो, तुम्हारे को ये कुदरती ऑपरेटर है, डिस्ट्रॉयर है और क्रिएटर है, तो ये तुम्हारे बस की बात नहीं है, उनका काम करने दो, तुम तो स्व पर प्रकाशक शुद्ध आत्मा अलग हो, तुम अपने स्वभाव में रमण करो, ये अलग है। तो उसके भेद विज्ञान करने से वो मुक्ति को चला गया। यानी हमको सूत्र मिला कि मुक्ति में जाना है तो भेद विज्ञान कीजिए। स्वामी जी गीता की थोड़ी बात और कर लेते हैं। गीता युद्ध के मैदान में लड़ी गई, बड़ी विचित्र बात है। 18 दिन युद्ध चला और 18 दिन भगवान कृष्ण ने गीता के अंदर अर्जुन को, हे अर्जुन, हे कौंती पुत्र के रूप के अंदर जो उपदेश दिए, वही पहले छह भाग जो है वो कर्म योग बने दूसरे छह छह दिन छह भाग जो है ज्ञान योग बना, तीसरे जो है छह दिन भक्ति मार्ग बना और सबका कंक्लूजन उपसंहार बुक में ध्यान योग बना। तो पहले हम कर्म योग की बात करते हैं कि भगवान कृष्ण ने गीता के अंदर कर्म योग में निष्काम कर्म की बात कही। तो अध्यात्म विज्ञान निष्काम कर्म के इतने बड़े सिद्धांत को किस रूप में देखता है और अपने श्रोताओं को किस रूप में उसका जो उपदेश देता है कि वे कैसे जो है निष्काम कर्म करके कर्म योगी बन सकते हैं।
हम्म। कृष्ण भगवान ने जो गीता के अंदर कर्मयोग की बात कहा, कर्मयोग, भक्ति योग, ज्ञान योग और विज्ञान योग की भी उन्होंने बात किया है। ये तीनों योग से अलग है, ऊपर है। तो इसमें खास करके कर्मयोग, कर्म का, कर्म योग का मतलब होता है कर्म और कर्म योग, ये दोनों अलग चीज है। कर्म का मतलब होता है कर्म करना, विचार करना, बोलना, क्रिया करना, इसको कर्म बोलते हैं। कर्म यानी क्रिया। कर्म योग का मतलब होता है जुड़ना, टू अटैच, टू इन्वॉल्व। तो कर्म योग का मतलब होता है क्रिया करते समय हम इसमें जुड़ जाए, और जुड़ जाए तो हम जैसे जुड़ेंगे वैसे वैसे हमारा कर्ता भाव जागृत होगा, और वो कर्मयोग से हमको पाप और पुण्य का कर्मबंध होगा। मगर ये कर्मयोग अगर हम साक्षी भाव से करते हैं, दृष्टा भाव से करते हैं, तो फिर क्रिया के लिए मन वचन काया की क्रिया के लिए आप जिम्मेदार नहीं है। मगर हम कर्मयोग का मतलब क्रिया को ही हम पुरुषार्थ मानेंगे तो पाप पुण्य तो प्राप्त करेंगे, जन्म मरण भी प्राप्त करेंगे, मुक्ति प्राप्त नहीं करेंगे। तो कर्मयोग अगर क्रिया का इंपॉर्टेंट देना है, क्रिया को ही करना है, तो हमको इससे अलिप्त रहना है क्रिया करने वाले से, क्योंकि वैसे भी हम अलिप्त ही हैं। मन वचन काया से, आत्मा से कोई कंसर्न नहीं है। मन वचन काया जन्म से मौत तक हर समय एग्जॉस्ट हो रही है। कर्म भी एग्जॉस्ट हो रहा है, आयुष्य भी एग्जॉस्ट हो रहा है, लाइफ भी एग्जॉस्ट हो रहा है। एग्जॉस्ट यानी खत्म हो रहा है। मगर ये कर्मयोग के साथ अगर ज्ञान योग होता है तो हम उस बात को परिवर्तन भी कर सकते हैं। ज्ञान योग का मतलब होता है जो कुछ भी क्रिया हो रही है उसके अंदर आप धर्म का उपयोग करो, और धर्म का उपयोग का मतलब होता है उसमें शुभ अशुभ भी देखो, अच्छा बुरा भी देखो। हमारे गोल के मुताबिक हमको क्या करना चाहिए, क्या बोलना चाहिए, क्या सोचना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए, नहीं बोलना चाहिए, नहीं सोचना चाहिए, ये भी मानो और जानो। तो इसको ज्ञान योग कहते हैं। और तीसरा योग है कर्म योग, ज्ञान योग और भक्ति योग। भक्ति योग का मतलब होता है केवल भक्ति कर भी, वो भक्ति योग नहीं है। भक्ति योग का मतलब होता है कोई भी क्रिया हम तन्मयाकार से करेंगे वो भक्ति योग है। भक्ति का मतलब होता है टू अटैच, कनेक्ट होना, जुड़ना, वो भक्ति योग है। भक्ति योग के मतलब होता है मन वचन काया से जो होता है उसमें जुड़ जाना, वो भक्ति है। तो भक्ति योग है वो भी पुण्य का कारण बनती है और पाप का कारण भी बनती है। जिसको आप जिस प्रकार की भक्ति करते हो अटैच होके, उसी प्रकार से फल भी मिलेगा। तो ज्ञान, कर्म योग, ज्ञान योग और भक्ति योग। और चौथा है विज्ञान योग। विज्ञान योग का मतलब क्या होता है? मन वचन काया उनकी अवस्थाओं से हंड्रेड परसेंट मुक्त है, वो मुक्तता की अनुभूति करना। क्योंकि वास्तव में मन वचन काया उनकी अवस्था तो विनाशी है, हम अविनाशी है, इसलिए हम उसको अलग रहकर देख सकते हैं। तो इसीलिए यह विज्ञान योग हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। वो विज्ञान योग वो दृष्टि योग है, और कर्म योग, ज्ञान योग और ये भक्ति योग, ये तीनों क्रिया का योग है। और जो विज्ञान योग है वो दृष्टि का योग है, वो मन वचन काया से अलग रहने का योग है। तो कृष्ण भगवान ने जिस प्रकार से दिव्य चक्षु दिया था, उस दिव्य चक्षु है जो अर्जुन था वो मन वचन काया की हर क्रिया से मुक्त रहता था, मुक्त रहता था, था। तो हम भी इसी प्रकार से हमारे जीवन में मन वचन काया की हर क्रिया के साथ मुक्त रहेंगे तो वही विज्ञान योग है। विज्ञान योग का मतलब कुछ करना नहीं है, न मन से करना है, न वचन से करना है, न काया से करना है, मगर मन वचन काया से मुक्त रहना ये विज्ञान योग है। विज्ञान का मतलब क्या है? सनातन सत्य। और वास्तव में सनातन सत्य के मुताबिक आत्मा तो कुछ करता नहीं है, और मन वचन काया जो कुछ भी करता है वो तो कुदरती रचना है। इसलिए मैंने किया वो सनातन सत्य नहीं है, वो रिलेटिव सत्य है, व्यवहार सत्य है। तो हम जब विज्ञान का उपयोग करेंगे तो मैं शुद्धात्मा हूँ और मन वचन काया की अवस्था मात्र कुदरती रचना है, ऐसे ही देखोगे तभी आपकी दृष्टि एग्जैक्ट, परफेक्ट और परिपक्व होगी, डेवलप होगी। तो आइए हम सब यही आध्यात्म विज्ञान को और आगे समझने की कोशिश करके अपना जीवन धन्य बनाएंगे।
बहुत बहुत धन्यवाद स्वामी जी। गीता के आपने जो है सभी अध्यायों को कर्म योग, ज्ञान योग, भक्ति योग और सबका समन्वित रूप उपसंहार विज्ञान योग के अंदर बताया कि विज्ञान योग के अंदर जो कुदरत, कुदरती रचना, कुदरत का कानून जो मन वचन काया है उसको अलग रखो, और शुद्ध आत्मा तो कुछ करता नहीं है, अपने स्वभाव में रमण करो। तो इस स्वभाव में रमण करने के लिए स्वामी जी मेरे मन में एक प्रश्न आया कि आप दृष्टि विज्ञान की बात करते हैं और हमने जो ज्ञान लिया है उस ज्ञान में भी ज्ञान देते समय हमको प्रतीति, जागृति और अनुभव की बात बहुत अच्छी तरह से बताई, उनकी परसेंटेज भी बताई। तो प्रतीति, जागृति और अनुभव इसको निरंतर बनाए रखने के लिए और किस तरीके से दृष्टि विज्ञान में रहे जो कि रियल पुरुषार्थ है, इन सबको जोड़ करके और मोक्ष मार्ग में कुछ करना नहीं है, ये भी बात आप बताते रहते हैं, अध्यात्म विज्ञान में बताई गई है। तो इन सब बातों को करना कुछ नहीं है और उसके साथ साथ के अंदर इन सब चीज़ों को समझना भी है। तो एक किस तरीके से हम एक चैनल को अपनावें, वो थोड़ा कृपया खुलासा कीजिए।
जी, जय सच्चिदानंद। ये जो आपने प्रश्न किया कि जिस प्रकार से कर्मयोग, भक्ति योग और ज्ञान योग और विज्ञान योग, इसकी जो बात कहा, बात किया हमने, उसमें खास ध्यान रखने का है मनोयोग, देह योग, वाणी योग और आत्मयोग। मनोयोग से आप बहुत सारे विचार कर सकते हैं और डेवलप भी कर सकते हैं, अपने मन को पावरफुल बना सकते हैं। वाणी योग से भाषा अच्छी बोल सकते हैं और कर्मयोग से क्रिया अच्छी कर सकते हैं। मगर ये तीनों मनोयोग, देह योग, वाणी योग, वो अच्छी तरह संसार चलाने का साधन है और वो कर्ता भाव से करते हैं। तभी ये मनोयोग, देह योग, वाणी योग में हम मास्टर बन सकते हैं, निपुण बन सकते हैं, मगर मुक्ति नहीं पा सकते हैं। मुक्ति पाने के लिए आत्मयोग चाहिए। आत्मयोग का मतलब होता है मन वचन काया की हर अवस्था के अंदर, हर क्रिया के अंदर, हर भुगतान के अंदर मैं उससे मुक्त ऐसा शुद्धात्मा हूँ, वो आत्मयोग है। और मन वचन काया को चलाने वाला, भुगतान करने वाला नहीं हूँ मैं। तो ये आत्मयोग से हम वास्तव में इस दुनिया का सनातन सत्य समझ के, अज्ञान को मिटा के अंत में हम आत्मा की अनुभूति कर सकते हैं। पर परंतु हमारे जीवन में ये जो आगे बढ़ने के लिए हमको जो ज्ञानी पुरुष ने जो दृष्टि दिया है, वो दृष्टि का तीन कैटेगरीज है, प्रतीति, लक्ष्य और अनुभव। प्रतीति का मतलब होता है मैं आत्मा हूं, वो दृष्टि देना निश्चय के साथ कि तुम वास्तव में आत्मा ही हो, तुम ही चेतन हो, तुम ही अविनाशी हो, सर्व प्रकार की अनंत शक्तियां तुम्हारे पास ही है और तुम ही स्व पर प्रकाशक हो। तो ये उनकी प्रतीति करवाना। तो ज्ञानी पुरुष जब ज्ञान दीक्षा देते हैं तब वो दृष्टि में प्रतीति करवाते हैं। वो प्रतीति करवाते हैं, ये प्रतीति उन्होंने दिया हमको। अभी हमको ये प्रतीति हर समय मन वचन काया की अवस्था के अंदर लक्ष्य में रखना है। क्या लक्ष्य में रखना है? कोई भी भुगतान के समय हमको मालूम होना चाहिए कि मैं मन वचन काया से मुक्त ऐसा शुद्धात्मा हूं और मन वचन काया की अवस्था मात्र कुदरती रचना है। अगर ये लक्ष्य में रखोगे ज्ञान और दर्शन के रूप में, तो अपने आप जो थर्ड स्टेज है अनुभव, वो तो अपने आप होगा। कौन सा अनुभव? मन वचन काया से मुक्त रहने का, क्योंकि हम तो मुक्त हैं, अनुभव नहीं करते हैं क्योंकि विज्ञान नहीं जानते हैं, तो विज्ञान का उपयोग नहीं करेंगे तो अनुभव कैसे होगा? तो आइए हम अनुभव, लक्ष्य और प्रतीति की जो बात है उसमें प्रतीति अनुभवी ज्ञानी पुरुष के पास से दृष्टि के रूप में मिलती है। इसका उपयोग करना इसको लक्ष्य कहते हैं, और वो उपयोग करके जो प्राप्त होता है इसको अनुभव कहते हैं। तो प्रतीति, लक्ष्य, अनुभव वो ही मुक्ति के मार्ग का सही साधन है, मगर वो प्रतीति, लक्ष्य, अनुभव सनातन सत्य के बेस पर होना चाहिए, तभी हम मुक्ति के मार्ग में आगे बढ़ सकेंगे। तो आइए हम सब यही विज्ञान को और गौर दृष्टि से समझने की कोशिश करें।
स्वामी जी बहुत बहुत धन्यवाद, आपने बड़ी सुंदर व्याख्या की और उस व्याख्या से हम बहुत ओतप्रोत हुए, हमने बहुत कुछ प्राप्ति किया। अब श्रोतागण, आप समस्त जो है की तरफ से मैं स्वामी जी के प्रति कृतज्ञता ज्ञापित करता हूं कि आप कितनी अमृत वर्षा कर रहे हैं और जो सत्संग कर रहे हैं कितना सुलझा हुआ, हृदय ग्राही और साधारण व्यक्ति भी इसको समझ सकता है। बड़ा खुला खुला सिद्धांत है कि मन वचन काया से मुक्त ऐसा मैं शुद्ध आत्मा हूं, और मन वचन काया ये और इससे जुड़ी हुई हर अवस्था मात्र कुदरती रचना है। इसको धीरे धीरे अनुभव में लाना है, क्योंकि आत्मा तो स्वयं अनुभव है, स्व पर प्रकाशक है, उसमें कुछ करना नहीं है। सिर्फ इस अनुभव की डिग्री को जो है जिस डिग्री पे पाँच दस पे दो पे हम हैं, उससे 360 पे लाके केवल दर्शन करना है, जिसके लिए हमको सूत्र जो है स्वामी जी बता रहे हैं। स्वामी जी आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आपके प्रति समस्त श्रोताओं की तरफ से कृतज्ञता। जय सच्चिदानंद।
जय सच्चिदानंद।
आइए देखिए, सुनिए और समझिए अध्यात्म विज्ञान, नई दृष्टि नई खोज। आध्यात्म विज्ञानी अहमदाबाद के स्वामी श्री कमलेशानंद जी के साथ।
इस कार्यक्रम के प्रायोजक हैं।